namaskar dosto, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Vinay Murtikar पर। तो फ्रेंड कैसे हैं आप? I hope कि आप सब मस्त होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप देख सकते हैं यह माँ सरस्वती जी की मूर्ति है। तो इस मूर्ति में आपको जो ये सामने सिंहासन का पार्ट अधूरा लग रहा है, इसको पूरा करके और जो माँ सरस्वती की सवारी होती है, हंस यानी बत्तख, उसको बांध के दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों देरी ना करते हुए चलते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's go. तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस तरह से सबसे पहले ये जो आपको सिंहासन अधूरा लग रहा है, इसको हम पूरा करने जा रहे हैं और इसमें गोलाई बांध के सेट करेंगे, जिससे कि ये मूर्ति देखने में और भी अट्रैक्टिव और खूबसूरत दिखेगी। तो आप देख सकते हैं किस प्रकार से गोलाई बांध रहे हैं। और दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, आप पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा, क्योंकि आज का वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल होने वाला है और आपके काफ़ी कुछ समझ में आने वाला है। तो दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, पूरा वीडियो वॉच कीजिएगा। और आने वाले समय में हम इसी तरह से माँ सरस्वती के सभी पार्ट आप लोगों के बीच में लाते रहेंगे। दोस्तों मूर्ति बांधने की, मतलब सरस्वती मूर्ति बांधने की ये हमारी लास्ट वीडियो थी। अब इसके बाद इसी मूर्ति के ऊपर हम मिट्टी का काम स्टार्ट करेंगे और आप लोगों के बीच में वीडियो देंगे। तो दोस्तों अब इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें हम आपको पहली मिट्टी कैसे लगाते हैं, भूसी मिट्टी कैसे लगाते हैं, फिनिशिंग मिट्टी कैसे लगाते हैं, फेस कैसे मोल्ड से निकालते हैं, कैसे साफ़ करते हैं, कैसे सेट करते हैं, बैकग्राउंड कैसे बनाते हैं, कलर कैसे करते हैं, ये सारी वीडियो आपको देने वाले हैं। तो आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, ताकि हमारे चैनल पर आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो दोस्तों आप देख सकते हैं किस प्रकार से हमारी जो गोलाई हमने अभी बांधी थी वो एक तरफ सेट हो चुकी है और अब हम दूसरी तरफ सेम उसी प्रकार से गोलाई बांधेंगे और सेट करेंगे। दोस्तों हमारी यह मूर्ति आपको देखने में कैसी लग रही है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, क्योंकि हमें बहुत ही बेसब्री से आपके कमेंट का इंतज़ार रहता है और आपके एक एक कमेंट से हमें काफ़ी मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए वीडियो बनाने के लिए। तो दोस्तों आप हमारे चैनल के साथ इसी तरह से जुड़े रहिए, सपोर्ट करते रहिए और हम नित निरंतर इसी तरह से आप लोगों के लिए नए नए वीडियो बना करके अपलोड करते रहेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं दूसरी तरफ भी हमारी गोलाई जो थी वो फाइनली बन चुकी है तो अब ये कैसी लग रही है आप कमेंट में ज़रूर बताइए। और यहाँ पे आप ये देख सकते हैं ये माँ सरस्वती जी का वीणा है और इसको हम बांस की पिन बना करके उसी से सेट कर रहे हैं। और अब दोस्तों आप देख सकते हैं ये फाइनली हमारी गोलाई बनके रेडी हो चुकी है। और अब हम माँ सरस्वती जी के लिए बत्तख बनाएंगे। तो आप ध्यान से देखिए, सबसे पहले पुआल को काटते हैं और काटने के बाद फिर इसके अंदर थोड़ा सा पुआल गोलाकार करके सेट करेंगे, क्योंकि इसे ही हमें बत्तख का पेट बनाना है। तो आप ध्यान से देखिए किस तरह से हम यहाँ पे बत्तख को बांध रहे हैं और बांधने के बाद में इसे हम सेट करके भी दिखाएंगे कि इसको सेट कैसे करते हैं। तो आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से जो बत्तख है वो बनाई जा रही है। तो ये देखिए बहुत ही आसान प्रोसेस है। यहाँ पे हम आपको बत्तख बना के दिखा रहे हैं। अगर आप भी अपने घर पे मूर्ति बनाते हैं माँ सरस्वती जी का तो इसी तरह से बत्तख बना सकते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने इस पुआल को काट दिया है और काटने के बाद में यहाँ पे हमने इसको पतला कर दिया है, क्योंकि यहीं पर हमें इस बत्तख का मुंह बनाना है, यानी बत्तख की चोंच बनानी है। और अब इसके बाद आप देख सकते हैं इसका जो पेट है वो भी थोड़ा पतला दिख रहा है मुझे। तो यहाँ भी हम इसमें थोड़ा सा पैरा ऐड करेंगे और ऐड करके इसको थोड़ा मोटा कर देंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से यह मैंने अलग से पैरा ऐड कर दिया और इसको थोड़ा और मोटा कर दिया। बाकी जो कमियां हैं वो हम मिट्टी में सुधार कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, अब ये फाइनली हमारी बत्तख जो थी वो लगभग बन के रेडी हो चुकी है। फिनिशिंग का काम रह गया है कि थोड़ा सा फिनिशिंग कर दिया जाए। ये देखिए दोस्तों, ये फिनिशिंग भी हो गई। और अब हम इसको देखिए सेट करेंगे किस प्रकार से। ये बांस की पिन है, यानी ये देखिए ये बांस की पिन, और इसी की मदद से सपोर्ट दे करके इस बत्तख को यहाँ पर सेट कर रहे हैं। दोस्तों अगर हम चाहते तो इस बत्तख को हम फर्श पे भी सेट कर सकते थे, लेकिन हमने यहाँ पे फर्श पे इसलिए नहीं सेट किया क्योंकि हमें इस मूर्ति में मिट्टी का ही गहना, मिट्टी का ही कपड़ा, यानी सब कुछ मिट्टी का ही बनाना है। तो अगर इसको हम फर्श पे सेट करते तो शायद हो सकता था कि माँ सरस्वती जी की हम जब साड़ी बनाते तो उसमें थोड़ा दिक्कत आती, जगह का अभाव होता, जगह की कमी हो जाती, इसीलिए हमने इसको ऊपर सेट कर दिया है। आप देख सकते हैं दोस्तों, हमने बत्तख को ऊपर सेट कर दिया और अब इसको मजबूती के साथ यहीं पर बांध देंगे और यहीं पर इसे सेट कर देंगे। दोस्तों जो लोग हमारी इस वीडियो को अभी देख रहे हैं, नए हैं, उनको हम अवगत करा दें कि ये हमारी एक सीरीज़ चल रही है जिसमें माँ saraswati murti making की वीडियो हम स्टेप बाय स्टेप दे रहे हैं और उसी सीरीज़ का ये पार्ट सेवन वीडियो है जो आप देख रहे हैं। इससे पहले हम छः वीडियो और अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखा तो आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए और वहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी और उसी लिंक से उन वीडियो पर विज़िट कीजिए और उनको पूरा वॉच कीजिए, क्योंकि उन सभी वीडियो से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलने वाला है। और आने वाले समय में इसी तरह से हम step by step, part by part murti making की वीडियो आप लोगों को देते रहेंगे। तो ये हमारी पार्ट सेवन थी और इसके आगे न जाने कितने पार्ट अभी बनेंगे जो हम आप लोगों के बीच में शेयर करते रहेंगे, अपलोड करते रहेंगे। तो दोस्तों फाइनली देखिए आज की जो वीडियो थी ये हमारी समापन की ओर है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब आने वाली अगली वीडियो वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि पहले मिट्टी कैसे लगाते हैं, फिर उसके बाद भूसी मिट्टी, ऐसे स्टेप बाय स्टेप हम आपको वीडियो देते रहेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं फाइनली हमारी मूर्ति बन के रेडी हो चुकी है और ये पूरी तरह से बन चुकी है। अब इसमें मिट्टी लगाना बाकी रह गया है। तो दोस्तों आप मिलते हैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय माता दी। आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय माता दी।